कल को अगर पाकिस्तान भारत पे यूद करता है तो हम ये थोड़ी कहेंगे कि सारी राज्जे सरकारे अपना अपना देख लें यूपी वाले अपने टैंक खरीद लें दिल्ली वाले अपने अध्यार खरीद लें ऐसे थोड़ी होता है दिल्ली में युवाओं की वैक्सिन खतम हो गई है पिछले चार दिनों से युवाओं के वैक्सिनेशन सेंटर बंद पड़े हैं बुजुगों की को वैक्सिन भी खतम हो गई है हमने केंदर सरकार को लिखा है लेकिन अभी तक वैक्सिन आई नहीं है और ये केवल दिल्ली की बात नहीं हैं देश भर में कई टीका केंद्र बंद हो गए हैं इतनी महमारी के दौर में इस वक्त तो हमें रोज नई-nats केंद्र खोलने चाहिए थे ऐसे वक्त में मौझुदा केंद्र भी बंद हो रहे हैं ये अच्छी बाती है, देश में वैक्सिन की जबरदस्थ किल्लत है, और मुझे लगता है, पिछले महीनों में कई बड़ी गलतियां होई हैं, अगर अपने देश के लोगों को सही समय पे वैक्सिन लगा दी जाती, तो शायद दूसरी वेव के प्रकोप को काफी कम किया जा स सकता था, कई लोगों की जान बचाई जा सकते थे, कई घर बरबाद होने से बच सकते थे, दूसरी वेव देश के लिए बेहत घातक साबित होई है, शायद ही ऐसा कोई परिवार हो, जो करोना से अच्छूता रहा हो, ना जाने कितने लोगों ने अपनों को खोया है, कितने घरों के चिराग बुझ गया, ना जाने कितने घरों से उनके सर से पिता का साया उठेया, कितनों ने अपने मा, भाई, बेहन और अपने प्रियजनों को खोया है, भारत ने छे महीने की देरी कर दी, आज से छे महीने पहले, दुनिया के कई देशों ने अपने लोगों को व हमने उस वक्त बहुत बड़ी गल्की करती, अपने लोगों को वैक्सिन लगाने की बजाए अपनी वैक्सिन दूसरे देशों को भेजनी चालू करती, जब दुनिया के दूसरे देश अपने अपने लोगों को बड़े स्तर पे वैक्सिन लगा रहे थे, हम अपने लोगों की वैक्सिन लगाने की बजाए अपनी वैक्सिन दुनिया के दूसरे देशों को भेच रहे थे दुनिया की सबसे पहली वैक्सिन भारत के वैज्ञानिकों ने बनाई हमें उसी वक्त बहुत बड़े स्तर पे युद्ध स्तर पे उसका उत्पादन शुरू कर देना चाहिए था और युद्ध स्तर पे सभी भारतियों को वैक्सिन लगाने का काम शुरू कर देना चाहिए था ये काम हम दिसंबर से शुरू कर सकते थे हमने ऐसा नहीं किया अगर उस वक्त टाइम पे देश को वैक्सिन लगा देते तो शायद दूसरी वेव के प्रकोप से देश को बचा काम नहीं कर रहे हैं मार्च में दूसरी वेव शुरू हुई हमें उसी वक्त दुनिया भर से वैक्सिन मंगवा के लोगों को लगा देनी चाहिए थी अपने लोगों को लगवा देनी चाहिए थी लेकिन उस वक्त सभी राज्यों को कह दिया गया कि आप अपना-पना देख यहां वहां जहां तहां से वैक्सिन लाने में कोई कसर नहीं छोड़ी, दो महीनों से देश का हर रज्य वैक्सिन जुगाडने में लगा हुआ है, मेरी जानकारी के मुताबिक अभी तक कोई भी रज्य शायद वैक्सिन का एक भी एक्स्ट्रा टी का इंतिजान नहीं कर पाया उन वैक्षिन को छोड़ दीजे जो केंदर सरकार ने दिये हैं उन्हें छोड़ के कोई भी राज्य अपने प्रयासों से किसी भी कमपनी से एक भी एक्स्ट्रा TK का इंतिजान नहीं कर पाया वैक्सिन कम्पीनों ने साफ साफ कह दिया कि वे राज्य सरकारों से बात नहीं करेंगे किवल के अंदर सरकार से बात करेंगे कई राज्य सरकारों ने ग्लोबल टेंडर निकाले सारे टेंडर फेल हो गए एक भी वैक्सिन का टीका अभी तक नहीं आया तो फिर देश वैक्सि सरकारे अपना-पना देख लें कि कल को अगर पाकिस्तान भारत पे युद्ध करता है तो हम ये थोड़ी कहेंगे कि सारी रज्जी सरकारे अपना-पना देख लें यूपी वाले अपने टैंक खरीद लें दिल्ली वाले अपने अधियार खरीद लें ऐसे थोड़ी होता है हम तो भाजपा नहीं हारेगी, इंडिया हारेगा यदि दिल्ली सरकार हारती है, तो आम आदमी पार्टी नहीं हारेगी, भारत हारेगा यदि महाराष्ट्रे सरकार हारती है, तो शिवसेना नहीं हारेगी, भारत हारेगा ये वक्त भारत देश को एक होकर काम करने का है अलग-अलग रज्य सरकारों को अलग-अलग एक दूसरे के कॉंपिटीशन में काम करने का नहीं है ये वक्त देश के 36 रज्य और यूटी सरकारों को केंदर सरकार के साथ मिलके टीम इंडिया बनके काम करने का है ये वक्त देश के 130 करोड़ लोगों को एक होके किस्म हमार्विक से मुकाबला करने का आया मैं प्रधान मंत्री जी को कहना चाहता हूं कि इस वक्त देश के सभी मुख्यमंत्री अपनी अपनी राजनीति से उपर उठके अपनी पार्टी बाजी से उपर उठके देश के सिपाही बनके आपके साथ काम कर रहा है आप हमें जिम्मेदारी दीजिए हम हर जिम्मेदारी पूरी करेंगे लेकिन जो काम हमारा है ही नहीं वो काम राज्य सरकारें कैसे करें जो काम केंदर सरकार को करने का है वो तो केंदर सरकार को करना ही पड़ेगा ना, उसे हम कैसे करें, आप जितनी जरूरत है, उतनी वैक्सिन लाके हर राज्य को दे दीजे, उनको जनता को लगाने का काम हमारा है, वो हम करेंगे, देश ने छे महीने खो दी है, कई घर बरबाद हो गया, कई जाने चली गई, अब और देरी की, तो ना जाने कितने और घर बरबाद हो जाएंगे, कितनी जाने चली जाएंगे, करोना को हराने के लिए, हम सब को मिलके, टीम इंडिया बनके काम करना पड़ेगा, जैहन्त